हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे तिल गुड़ के लड्डू और chakki. तो फिर आइए चलिए शुरू करते हैं तिल गुड़ के लड्डू बनाना और chakki बनाना। इसके लिए हम गैस पे कढ़ाई चढ़ाएँगे, उसमें डालेंगे हम तिल। तिल को हमें जब तक सेकना है जब तक इसमें से तिल के चटकने की आवाज़ें नहीं आ जाए या लाइट ब्राउन कलर के नहीं हो जाए। देखिए इस तरह से इसको लो मीडियम आंच पे हमें सेकना है। जब तक तिल सिके हम गुड़ को तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक किलो तिल के लिए साढ़े सात सौ ग्राम गुड़ लिया है। आप चाहे तो बराबर भी यूज़ में ले सकते हैं। और इसको इस तरह से हम फोड़ लेंगे। ये देखिए इस तरह से इसको फोड़ के हम बारीक टुकड़े कर लेंगे, या आप और भी जो मोटे दिखे उसको छोटे टुकड़ों में कर लें। ये देखिए तिल हमारा थोड़े बहुत सिकने लग गया है। अब इसमें से चटकने की आवाज़ें आने लग गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और तिल को एक परात में निकाल लेंगे। ये हमारे तिल सिक के रेडी हो चुके हैं। अब हम सेम कढ़ाई में दो चम्मच घी डालेंगे। घी हम ज़्यादा नहीं डालेंगे, केवल दो चम्मच ही डालेंगे। घी के पिघलने के बाद में हम इसमें हमारा तैयार किया हुआ गुड़ डाल देंगे और गुड़ को अच्छे से पिघलने देंगे। इसमें हम दो चम्मच पानी डालेंगे। दो चम्मच से ज़्यादा पानी नहीं ऐड करें इसमें। ये देखिए मैंने इसमें दो चम्मच पानी डाल दिया। अब इसको गुड़ को अच्छे से पिघलने देंगे। जब तक गुड़ हमारा पिघले, जब तक हम एक ट्रे लेंगे, उसमें है ना तेल लगा के उसको ग्रीस कर लेंगे अच्छे से, क्योंकि हम इसमें chakki जमाएँगे। ये मैंने तेल इसको ट्रे को ग्रीस कर लिया है। अब हम गुड़ को अच्छे से पिघलने तक पकाएँगे। देखिए हमारा गुड़ अच्छे से पिघल गया है। जब तक इसमें झाग भी आने लग गया है। अब हम इसे एक मिनट के लिए और पका लेंगे, जब तक ये थोड़े से और झागदार नहीं हो जाए। ये देखिए अब थोड़े से इसमें ज़्यादा झाग हो गया। अब एक बार हम चेक कर लेते हैं, पानी में एक ड्रॉप डाल के देखते हैं। ये देखिए ये हमारी चाशनी बनके बिल्कुल रेडी हो चुकी है। मैं आपको हाथ में भी लेके दिखा देती हूँ इसको। एकदम सॉफ्ट चाशनी बनके रेडी हुई है। इससे ज़्यादा हम गुड़ को नहीं पकाएंगे, वरना हमारे लड्डू बहुत सख्त बनेंगे। बस इस स्टेज पर हम गैस को बंद कर देंगे और इसमें तिल डाल देंगे। तिल डाल के हम गुड़ में अच्छे से फटाफट मिलाएंगे, नहीं तो हमारा गुड़ ठंडा हो जाएगा। देखिए इस तरह से इसको फटाफट मिलाएं। तिल और गुड़ मिलके रेडी हो चुके हैं। अब हमने जो ट्रे तैयार की हुई थी उसमें हम सबसे पहले chakki जमा के तैयार कर लेंगे। ये देखिए इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके इस मिश्रण को डालेंगे, क्योंकि हम इसके लड्डू भी बनाने हैं, इसलिए हमें काम फटाफट करना होगा। इस तरह से हम chakki का जो पेस्ट है उसको तैयार कर लेंगे। इसको हम थोड़ा सा ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब हम लड्डू बनाने के लिए तैयार कर लेते हैं। लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हम हाथों को अच्छे से गीला कर लेंगे। उसके बाद में थोड़ा सा हम तिल गुड़ का वो मिश्रण लेंगे और अच्छे से गोल करके लड्डू बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से ये काम हमें फटाफट करना होगा। इस तरह से लड्डू आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े बना के तैयार कर सकते हैं।
chakki को हमें पूरा ठंडा होने से पहले ही काटना पड़ेगा, नहीं तो ये बहुत टाइट हो जाएगी और कटेगी नहीं। चक्कू पे आप थोड़ा सा पानी लगा के इसको काटें। ये देखिए, हमने chakki को अच्छे से शेप ले दिया है। लड्डू भी हमारे लगभग बन के सारे तैयार हो चुके हैं। ये देखिए, ये हमारी तिल गुड़ की chakki और लड्डू बन के रेडी हो चुके हैं। अगर आप लड्डू बनाने में आपके हाथ जलते हैं तो आप chakki बनाएं, chakki भी बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। को हैप्पी makar sankranti. और अपने कमेंट्स देके ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगी।